Hi friend, this is Mahesh here and welcome back to our channel once again. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग एनालिसिस करने वाले हैं Nifty और bank Nifty का कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए कल क्या हो सकता है, that is 12 जुलाई। अब देखो क्या डेटा पॉइंट्स बन रहे हैं, क्या मार्केट कल से अपसाइड जा सकता है या ब्रेकआउट हो सकता है, वो सारी चीज़ें हम लोग डिस्कस करेंगे। कौन कौन से इंपॉर्टेंट लेवल है जो बहुत अच्छे से फाइन तरीके से हम मार्केट में काम करती है, वो सारी चीज़ें। इवन आज के ट्रेडिंग सेशन में आप देखोगे तो मैंने लाइव मार्केट में एक वीडियो बना के आप लोगों को दिया था कि किस तरह से मार्केट में कंडीशन बनी थी। अगर आज का हम लोग मार्केट देखें तो मैं आपको कुछ पॉइंट बताऊंगा, आप देखना कि यहाँ पे गैप अप हुआ और मार्केट साइडवेज गया, आपको क्लियरली दिखेगा। उसके बाद में मार्केट गैप अप हुआ, फिर साइडवेज गया। वही सिनारियो आज के ट्रेडिंग सेशन में बना था कि मार्केट गैप डाउन ओपनिंग हुई और मार्केट साइडवेज गया। बट ऑब्वियसली एक हमारी लेवल थी that is 16,128 और 103, तो यहाँ पे मार्केट ने सपोर्ट उठाया और ऑलमोस्ट ऊपर के लेवल पे, अब हमारी जो लेवल थी 183, 183 थी, लेकिन यहाँ पे जो कल का सपोर्ट बना हुआ है टुडे, वो आज today it work as a resistance. तो कहीं ना कहीं यहाँ पे रेजिस्टेंस लेते हुए मार्केट ने फिर से यहाँ से फॉल किया और यहाँ पे फिर से सपोर्ट बनाते हुए मार्केट ऊपर की तरफ गया। अब आज का एक थोड़ा सा एक पॉइंट बता देता हूँ जिससे आपको ट्रेडिंग में एक टेक्निकली आपको चीज़ें समझ में आएगी। अब ये जो कंटिन्यू सेशन चलाना, इसमें ये सारी चीज़ें क्लियर थी कि मार्केट साइडवेज है। मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है आप लोगों के लिए, अगर आप जा, मतलब जाके देखोगे तो ये वीडियो में मैंने सारी चीज़ें बताई है कि how we can predict the sideways market also. और इस लाइव वीडियो में मैंने वो सारी चीज़ें रिकॉर्ड की है आप लोगों के लिए कि मार्केट किस तरीके से साइडवेज था। इवन आप हमारे Telegram CHANNEL पे भी आओगे तो मॉर्निंग में आप देख सकते हो कि ये लेवल जो थी ऑलमोस्ट 248 की वगैरह, ये सब मैंने मॉर्निंग से दिया हुआ था and everything was discuss here कि ये सारी चीज़ें कैसे हो रही है। 16,200 में क्या रेजिस्टेंस है क्योंकि कॉल साइड में लोग बैठे हुए हैं, 16,100 में क्या हो रहा है, तो each and everything technical aspect मैंने यहाँ पे ऑलमोस्ट आप लोगों के लिए एक्सप्लेन किया था। जो लोग समझ पाते होंगे उनका बहुत फायदा होता होगा कि मार्केट शो चॉपीनेस है, इसके पीछे के रीजन क्या है। तो जब तक मोमेंटम नहीं आएगा बायर को फायदा नहीं होगा। आप देख सकते हो मार्केट कंप्लीट साइडवेज था, उसके बाद में जब ब्रेकआउट हुआ तो बहुत अच्छा ट्रेड मिला। यहाँ पे फिर मार्केट ऊपर की तरफ गया, फिर यहाँ से नीचे आके कहीं ना कहीं रेजिस्टेंस लिया था। तो आपको ये सारी चीज़ें मैंने वीडियो में बताई थी और आप लोगों के लिए यहाँ पे ये लेवल्स मार्क करके सारी चीज़ें हम लोगों ने डिस्कस भी की थी। आप देख सकते हो ऑलमोस्ट मैंने भी एक ऑप्शन सेल किया था 16,000 का पी 57 रुपीज़ पे और ऑलमोस्ट 60.5 का यहाँ पे एसएल था, 34 पॉइंट का एसएल था और ऑलमोस्ट मैंने उसमें 39 पे बुक किया। तो इतनी सारी मतलब बहुत अच्छे से अगर हम लोगों को ट्रेड मिलता है उस जगह पे तो हम लोग आराम से कर सकते हैं। इवन आप देखो कि अगर वहाँ पे यहाँ पे जो मतलब मैंने जो एंट्री की थी ऑब्वियसली यहाँ पे नहीं की थी because there was no confirmation from the data. ये साइडवेज था, शायद यहाँ पे जाके अगर ये फिर से अगर नीचे आ जाता तो दिक्कत हो जाती। कहीं ना कहीं जब मार्केट में ये रेड कैंडल बनी जो ऑलमोस्ट आप शूटिंग स्टार समझ सकते हो, बहुत लोगों ने यहाँ पे पुट बाय किए होंगे, लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पे मार्केट में रेजिस्टेंस था तो यहाँ पे भी रेजिस्टेंस लिया, एक रेड कैंडल बनी। लेकिन जब ये ग्रीन कैंडल बन रही थी, जब मार्केट यहाँ से सपोर्ट ले रहा था, तभी इसी जगह पे हम लोगों ने 2183 के आसपास मैंने 16,000 के पुट सेल किए थे। ऑलमोस्ट मुझे यहाँ पे 20 पॉइंट्स का प्रॉफिट हुआ और बहुत लोगों ने यहाँ पे बहुत अच्छा प्रॉफिट भी किया है। आप जाके Telegram CHANNEL पे जाके देख सकते हो, बहुत सारे स्क्रीनशॉट आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएंगे।
तो कहीं ना कहीं अगर हम लोग प्लानिंग के साथ ट्रेड करते हैं तो प्रॉफिट तो हो सकता है, बट एक एक है कि मार्केट में ये एक साइडवेज जोन क्यों रह रहा है और ये कब तक रहेगा। तो देखो अभी इसके पीछे जो रीज़न है ना, जब हम लोग डेली चार्ट पे या वीकली चार्ट पे आएंगे तब आपको वो रीज़न क्लैरिफाई हो जाएगा, उसके पीछे के लॉजिकल रीज़न जो है मैं आप लोगों को बताऊंगा। अब now you can see this is our the daily chart. अब यहाँ पे हम लोगों ने कोई लेवल्स नहीं बनाई, बट आपको एक चीज़ यहाँ पे मैं क्लियरली बता दूँ कि आप लोगों को एक कॉन्सेप्ट यहाँ पे समझ में आएगा कि मार्केट में यहाँ से यहाँ तक एक रेजिस्टेंस, मतलब एक गैप पड़ी थी, राइट, यहाँ से यहाँ तक एक गैप थी। अब कहीं ना कहीं निफ्टी ने ये गैप को फील किया है। आप ये पिछले थ्री ट्रेडिंग सेशन में देख सकते हो कि यहाँ पे मार्केट ने इस गैप को फील किया, उसके बाद में मार्केट हायर लेवल पे, मैं थोड़ा चार्ट बड़ा कर लेता हूँ, मतलब आपको समझने को अच्छा हो जाएगा। Now I am going to delete this particular box और मैं आपको और कुछ चीज़ें समझाता हूँ, उससे हम लोगों को आ, मतलब किस तरीके से मार्केट में हम लोग ये चीज़ें कर सकते हैं वो सारी चीज़ें हम लोगों को समझ में आएगी। अब देखो उसमें क्या होता है ना, कहीं ना कहीं आपको एक चीज़ क्लियर होगी, यहाँ पे गैप पड़ी थी, मार्केट ने यहाँ पे फिल कर दी। अब आप देखो कि मार्केट में टेक्निकल अगर एनालिसिस करना चाहते हो तो थोड़ा सा प्राइस एक्शन को समझना चाहते हो तो आपको एक चीज़ क्लियर दिखेगी कि मार्केट ने यहाँ से अप ट्रेंड दिखाया, उसके बाद में मार्केट ने थोड़ा सा डाउन ट्रेंड दिखाया, मार्केट ने एक हैमर कैंडल का फॉर्मेशन किया डेली टाइम फ्रेम पे और मार्केट फिर से अप ट्रेंड किया। कभी भी जब मार्केट नीचे आके ऊपर जाता है, ठीक है, मतलब मार्केट नीचे आता है तो ऊपर जाता है, फिर इस तरह से जब प्राइस एक्शन बनाता है तो ये बहुत ज़रूरी है कि यहाँ पे वो एक तो रिट्रेस होना चाहिए या फिर पॉज लेना चाहिए। और एग्जैक्टली आप वो चीज़ देखोगे तो यहाँ पे वो हो रही है हमेशा। अभी जैसे आप यहाँ पे ऑब्जर्व करोगे तो मार्केट ने जब रैली दी कंटिन्यू, उसके बाद में मार्केट ने पॉज लिया, अब मार्केट ने फिर से रैली दी और गैप को जो है ना वो ऑलमोस्ट यहाँ पे फिल कर दिया। अब फिल करने के बाद हो सकता है कि ये जो लेवल है इस लेवल के बीच में मार्केट कुछ दिन साइडवेज चला जाए, ठीक है। अब वो कितने दिन होंगे वो किसी को नहीं पता, क्योंकि बहुत दिन तक इवन हमने वीक भी देखे कि मार्केट साइडवेज चला जाता है, बट अभी अगर डेटा देखेंगे तो वहां से भी कुछ चीज़ें क्लैरिफाई हो जाएगी। तो कहीं ना कहीं अब मार्केट यहाँ दो तीन दिन रुकेगा, उसके बाद में अगर मार्केट फिर ब्रेकआउट करता है तो आपको एक चीज़ दिखेगी, अगर इस लेवल के ऊपर अगर मार्केट निकल जाता है तो उसके बाद में आपको एक कोई ऊपर में रेजिस्टेंस नहीं है, ठीक है, मतलब आपको एक कोई स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस नहीं मिलेगा। तो मार्केट में आपको सीधा 16,500 मतलब 16,600 के लेवल के पास 16,600 और 16,700 के आसपास ही आप लोगों को एक रेजिस्टेंस मिलने वाला है। तो मार्केट अगर इसके ऊपर सस्टेन हो जाता है, लेकिन वो कब होना चाहिए, अगर मार्केट यहाँ पॉज करता है और उसके बाद में अगर ब्रेकआउट देना, <coughs> जो ऑलमोस्ट एक यहाँ पे मार्केट ऑब्वियसली आया, उसके बाद में पॉज लिया, फिर आज के डेट में भी पॉज लिया हुआ है, एक अच्छा परफॉर्मेंस दिया डाउन साइड से, बट वो पॉज ही है। अब यहाँ से अगर एक दो दिन निकल जाते हैं और फिर यहाँ पे एक ब्रेकआउट हो जाता है तो फिर मार्केट में ऊपर के लेवल दिखने को टाइम नहीं लगेगा, वो शायद इस लेवल पे हो सकते हैं ऑलमोस्ट 16,800 टू 16,000, ये नीचे की भी लेवल हम लोगों को कंसिडर करने पड़ेगी, that can be 16,700। तो अभी ऊपर के लेवल पे रेजिस्टेंस नहीं है तो मार्केट यहाँ जाने की कोशिश करेगा, उसके आगे क्या कंडीशन बनती है वो हम लोगों को देखना पड़ेगा। एट द सेम टाइम मैं आपको लोगों को कुछ प्राइस सेक्शन के पॉइंट्स बताता हूँ जो मतलब हम लोगों को समझ में आए।
देखो जनरली मार्केट में क्या होता है, जब हम लोग डेली एनालिसिस का चार्ट मतलब डेली टाइम फ्रेम पे कैंडल स्टिक को देखते हैं, जब मार्केट ने यहाँ पे एक पॉज लेके एक रैली की थी तो आप लोगों को दिखेगा यहाँ से ऊपर में गैप अप ओपन के होके मार्केट ने एक पॉज लिया था। अब ये जो पॉज लिया है ना, तो ऑलमोस्ट रेड कैंडल बनी हुई है। अब ये जो रेड कैंडल बनी हुई है तो आप समझ जाना है कि मार्केट गैप अप ओपन हुआ है, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं प्रॉफिट बुकिंग हुई है। जनरली क्या होता है ना कि देखो एक सिंपल सी बात है, जब मार्केट ऊपर जाता है अब हल्का सा पॉज लेता है, या फिर वो रिट्रेस होगा या फिर साइडवेज जाएगा। जब वो साइडवेज जाता है तो यहाँ पे कहीं ना कहीं प्रॉफिट बुकिंग शुरू होने जाती है, हो जाती है इस जोन में। जिन लोगों ने यहाँ से लॉन्ग करके बैठे, ये जोन से लॉन्ग करके बैठे, वो लोग यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करेंगे। जब मार्केट एक बॉटम लेवल पे, थोड़ा सा बॉटम लेवल पे आके सस्टेन होने लगता है इस जगह पे, तो फिर से यहाँ पे नई फ्रेश बाइंग हो जाती है। अब जब फ्रेश बाइंग हो जाती है तब हाई ब्रेक होकर फिर से मार्केट नया हाई बनाता है। These are the logic of the price action. अगर इसको समझ जाए तो आप लोगों को ये क्लियर चीज़ होगी कि ठीक है, आप लोगों को डेटा एनालिसिस वो सारी चीज़ें मैं सिखाता हूँ, और जो लोग डेली एनालिसिस वीडियो देखते हैं या लाइव मार्केट के एनालिसिस देखते हैं वो अभी तक बहुत सारी चीज़ें सीख गए होंगे। इवन जो पेड प्रोग्राम में भी नहीं मिलता वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो मार्केट ने यहाँ पे पॉज लेना ऑब्वियस है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ऊपर से जो सेलिंग आई इसलिए मैंने यहाँ पे थर्टी नाइन पे प्रॉफिट बुक किया था सिक्सटीन थाउजेंड पुट पे, क्योंकि ऑब्वियसली हमारी लेवल थी sixteen thousand two forty eight, तो और ऊपर जाने के चांसेस नहीं थे। और आज के ट्रेडिंग सेशन में ओआई डेटा में आप देखोगे तो 16,200 में बहुत अच्छे से कॉल सेलिंग हो रही थी मॉर्निंग से, और वो इंटेंसिटी बढ़ भी रही थी। अब ये इंटेंसिटी बढ़ रही थी, बट एक समय आया जब हमारा लेवल आई ना, तो यहाँ से जब सपोर्ट बनाया मार्केट ने हमारे लेवल से, ऑलमोस्ट ऐसा डब्ल्यू पैटर्न या फिर डबल बॉटम बनाया था, तब इस जगह पे ये ऑलमोस्ट 16,200 के कॉल सेलर जो है वो उनकी पोजीशन निकालते गए और 16,100 एंड 16,150 में बहुत अच्छे से पुट सेलिंग होना स्टार्ट हो गई, और वो इतनी बड़ी कि फिर यहाँ से जो ब्रेकआउट था ऑलमोस्ट कंफर्म था। कहीं ना कहीं बहुत सारे लोग क्वेश्चन पूछते हैं कि कंफर्म ब्रेकआउट कैसे हो, तो basically that we can predict on the basis of analysis. If you are if you are understand कि how we can analyze the data, then you can understand the और you can basically predict the breakout also. जैसे ये ब्रेकआउट हुआ तो मार्केट ने अच्छी रैली ऊपर के साइड में दे दी और आज में बहुत अच्छा डीके भी हम लोगों को मिला। तो इस तरीके से प्राइस एक्शन को समझते हैं तो बहुत सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पे समझ सकते हैं। अब ये तो हो गया निफ्टी का चार्ट डेली का। अगर हम लोग इसको कुछ लेवल के साथ देखें तो हम basically we are going to open our Nifty जो वीकली है निफ्टी का डेली का चार्ट ओपन कर लेते हैं, मतलब वो चीज़ें हम लोगों को समझ में आएगी। तो देखो ये ऑलमोस्ट ट्रेंड लाइन बन रही थी, ट्रेंड लाइन में ऑलमोस्ट आरएसआई की लेवल देखोगे तो ऑलमोस्ट 60 के आसपास है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ऊपर के जाके लेवल में आपको 16,400 यहाँ पे एक लेवल मिलेगी और 16,764 एक लेवल मिलेगी, ठीक है, जो हम लोगों ने पिछला अगर आप डेली एनालिसिस का वीडियो कंटिन्यू देखते होंगे तो आप लोगों को पता होगा। तो यहाँ से अगर मार्केट फर्दर निकलता है तो ऊपर की तरफ 16,400 को अगर ब्रेक डाउन ब्रेकआउट कर देता है तो ऊपर की लेवल हमें 16,700 एक ऊपर के साइड में रैली हम लोगों को मिल सकती है। इवन अगर हम लोग सीधा सीधा निफ्टी बैंक के अगर चार्ट को देखते हैं तो निफ्टी बैंक का चार्ट ऑब्वियसली पॉजिटिव है। अब यहाँ पे कुछ दिक्कतें हैं जो वर्ल्ड मार्केट में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा, बहुत सारी चीज़ें हम लोग यहाँ देखेंगे। अब यहाँ पे देखते हैं कि ऑब्वियसली हमारी जो लेवल थी हम लोगों ने जो ड्रॉ करके रखी थी वहीं पे आज मार्केट का हाई लगा हुआ है। आपके सामने ये लेवल मैंने ड्रॉ की थी 35,570 के आसपास, <coughs> सॉरी thirty thirty five thousand five seventy के आसपास ये लेवल आ चुके। अगर इसको ब्रेकआउट कर देता है तो ऑलमोस्ट अगेन यहाँ से 400 से 500 पॉइंट that is 36,000 की लेवल आना बहुत आसान होगा। अगर इसके ऊपर ब्रेकआउट हो जाएगा देन आपको 1000 पॉइंट की रैली ऊपर के डायरेक्शन में मिल सकती है। बाकी चीज़ें आप मूविंग एवरेज वगैरह ये सारे लगा के, वैसे वो काम तो करता नहीं इतना अच्छे से, बट ठीक है टेक्निकल एनालिसिस करने के लिए हम लोग कर सकते हैं। But if you observe only the price on the chart you can understand so many things. अगर हम लोग अभी इस जगह पे वर्ल्ड मार्केट को देखें तो आपको कहीं ना कहीं एक चीज़ समझ में आएगी कि सिंपल सा इसी इतना सब ये सारा देखने से अच्छा हम लोग यहीं पे देख लेते हैं, आपको चीज़ें कुछ क्लियर होगी। अमेरिकन मार्केट जो है कहीं ना कहीं स्लाइट निगेटिव है क्योंकि मार्केट भी ऑलमोस्ट थम चुका है और उस वजह से देखो यहाँ पे आपको point four six percent one percent negative दिखेगा, डाउ जोन भी आपको पॉइंट मतलब वो फ्लैट टू निगेटिव है, तो कहीं ना कहीं डाउ जोन भी साइडवेज ही है। अगर मतलब अगर नाइट में अगर कुछ मार्केट में मूवमेंट आ जाती है, परफॉर्म कर लेते हैं अमेरिकन मार्केट, तो हमारा मार्केट फिर तो परफॉर्म करेगा ही। अब एट द सेम टाइम आप एक चीज़ देखोगे तो जो डॉलर इंडेक्स है, जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है ऑलमोस्ट आप देख सकते हो 107.748 पे है। तो डॉलर इंडेक्स एक इशू है क्योंकि डॉलर इंडेक्स बढ़ा रहेगा तो कहीं ना कहीं हमारे इक्विटी मार्केट को या बैंक निफ्टी को थोड़ा सा मूवमेंट होने के लिए, बट फिर भी हमारा मार्केट बहुत अच्छे परफॉर्म कर रहे हैं। एट द सेम टाइम उसके पीछे एक वजह है कि आप अगर क्रूड ऑयल देखोगे तो क्रूड ऑयल में अगर यहाँ होगा तो मैं आप लोगों को बता दूंगा, यहाँ है नहीं, नीचे देखना पड़ेगा, मिल जाएगा देखोगे तो। बट आप क्रूड ऑयल देखोगे तो एक क्रूड ऑयल में एक अच्छा फॉल हुआ है। अब क्रूड ऑयल में फॉल जो हुआ उस वजह से कहीं ना कहीं हमारे मार्केट को एक राहत मिली और उस वजह से मार्केट अपसाइड जाने के लिए पॉसिबल भी हुए। अब यहाँ पे और चीज़ें देखोगे कि आज के ट्रेडिंग सेशन में मार्केट अपसाइड तो गया, बट फिर भी बैंक निफ्टी अच्छा स्ट्रांग था। इवन आप बैंक निफ्टी में अगर कैंडल देखोगे डेली तो आपको काफ़ी अच्छी कैंडल यहाँ पे दिखाई देगी। अगर आप बड़ा करके देखोगे तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग बैंक निफ्टी दिखाई दे रहा है, राइट। बट कहीं ना कहीं निफ्टी में थोड़ा सा ऊपर से सेलिंग भी आ चुकी है और निफ्टी में इतनी स्ट्रॉन्ग कैंडल नहीं बनी हुई है। उसका एक रीज़न है, कहीं ना कहीं आप देखोगे ना <clears throat> जो मेजर मेजर स्टॉक है निफ्टी फिफ्टी के, अगर उसकी बात करें, हाँ ठीक है रिलायंस तो एक है ही, बट आपको और एक सेक्टर जो बहुत इंपॉर्टेंट सेक्टर है that is called as IT को अगर आप देखोगे, टेक्नोलॉजी आईटी को, तो कहीं ना कहीं वो परफॉर्म नहीं कर रहे हैं। तो बहुत बार चीज़ें ऐसे ही हो जाती है। अगर आप इवन आप हमारे प्लेटफॉर्म पे आओगे मतलब Angel One के, तो आपको यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिल जाती है। जैसे लॉन्ग बिल्डअप अगर आप यहाँ पे देखोगे तो प्राइस गेनर्स, यहाँ सेक्टर प्राइस हुआ है, ये सारी चीज़ें, पुट कॉल कितना है, अगर आप इन चीज़ों को देखते हो तो आपको चीज़ें कुछ समझ में आएगी। देखो यहाँ पे पुट कॉल है, उसके बाद में ओपन इंटरेस्ट मिलेगा, ओ आई गेनर्स है, ठीक है, जो न्यूज़ चल रही है वो भी मिलती है। तो अगर हम लोग यहाँ पे प्राइस गेनर देखें तो ठीक है, अतुल एक्साइड इंडस्ट्री, आइडिया, ये सारी चीज़ें आप लोगों को दिखाई देगी।
मेटल ने थोड़ा सा अच्छा परफॉर्म किया आज के डेट में, ऑब्वियसली उसमें टाटा स्टील वगैरह रहेगा ही। बट अगर हम लोग प्राइस लूजर में चले जाते हैं तो आपको एक चीज़ दिखेगी, अगर स्टॉक ऑब्जर्व करोगे तो एच सी एल टेक मिलेगा, टी सी एस मिलेगा, परसिस्टेंस मिलेगा, इन्फोसिस मिलेगा, एल टी I, Mindtree. तो ऑलमोस्ट ये कितने डाउन है आप देख लो पहले, 4.8%, 4.75%, इन्फोसिस 3%, माइंडट्री। तो एक्चुअली जो मेजर आईटी सेक्टर है ना वो परफॉर्म नहीं कर रहा है। अब वो परफॉर्म नहीं कर रहा है इसीलिए निफ्टी में कहीं ना कहीं ऑब्वियसली मार्केट में जो बैंक है वो परफॉर्म कर रहे हैं, बट कहीं ना कहीं हम लोगों को थोड़े से जो आईटी सेक्टर के स्टॉक है वो परफॉर्म करते हुए नहीं दिख रहे हैं। तो ऑब्वियसली एलटीआई पहले काफ़ी निगेटिव है, माइंडट्री, ये सारे जो आईटी सेक्टर है ये कहीं ना कहीं अगर ये थोड़े से कंट्रीब्यूट करते हैं ना तो निफ्टी में बहुत अच्छी मूवमेंट होने के लिए मतलब हो सकते हैं। इवन आप हिट मैप पे देखोगे शॉर्ट कवरिंग कहाँ पे आ रही है, शॉर्ट बिल्डअप, इवन आप यहाँ पे भी जाओगे कि फ्यूचर के मतलब फ्यूचर पे आप क्लिक करते हो तो ओ आई गेनर्स कौन से है फ्यूचर मार्केट में, अगर फ्यूचर ट्रेंड क्या चल रहा है, ये सारी चीज़ें, मोस्ट एक्टिव देखना है, ओ आई लूजर देखना है, प्रीमियम देखना है, डिस्काउंट कहाँ पे चल रहा है, लॉन्ग बिल्डअप, तो आप देख सकते हो कि कौन से स्टॉक में क्या चीज़ें हो रही है। अब उल्टास में शॉर्ट बिल्डअप हो रहा है, तो बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म एज अ डेटा के लिए आपको ये मिलेगा। इफ यू आर इंटरेस्टेड कि अगर आप लोगों को अगर अकाउंट ओपन करना है Angel One का तो उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इफ यू लाइक, मतलब अगर आपको करना है तो यू कैन ओपन, अगर आपके पास पहले से है तो ठीक है, इट्स ओके एंड फाइन। आप मतलब इसका एक ही है, देखो Zerodha is one of the good platform, ठीक है, कोई डिनाई करता ही नहीं, बट उसमें एक ही चीज़ है, if you want to deploy any strategy <clears throat> तो एट दैट टाइम आप लोगों को जो थोड़े से फार ओटीएम ऑप्शंस होते हैं ना, that we have to buy. अगर फार ओटीएम ऑप्शन बाइंग करते हो तो थोड़ा जीरोधा अलाउ नहीं करने देता। एट द सेम टाइम वहाँ पे थोड़ा सा अगर आपके मतलब अकाउंट में मतलब कुछ स्टॉक पड़े हुए हैं, जस्ट इमेजिन करते हैं कि किसी के पास 2 लाख के स्टॉक पड़े हुए हैं तो वो प्लेज कर सकता है, वहाँ से ऑलमोस्ट one lakh sixty thousand seventy thousand की वहाँ से मार्जिन मिल जाती है, and by using that particular margin we can sell the option, right. तो वो एक फंडा होता है, इवन आप वो चीज़ें हम लोग कर सकते हैं। तो वो थोड़ा सा वहाँ पे फिफ्टी फिफ्टी परसेंट का इशू आता है अगर आप पोजिशनल चले जाते हो तो जीरोधा में स्ट्रिक्ट है वो थोड़ा सा, तो वो चीज़ें हम लोगों को यहाँ पे बहुत अच्छे से मिलती है। एंड कोई भी ऑप्शन आप बाय कर सकते हो, 1 रुपये का रहे 2 रुपये का है, तो that is the advantage here only, ठीक है। तो आप चाहे तो वो लिंक को देख सकते हो। एट द सेम टाइम अगर हम लोग आज के मार्केट को देखते हैं तो सबसे पहले हम लोग आते हैं हमारे ऑप्शन चेन पे, तो आपको कुछ चीज़ें दिखेगी। 16,200 ऑब्वियसली आप यहाँ पे देखोगे 16,200 में कहीं ना कहीं almost O I change at the end कितना है देख लो, nine lakh sixty five thousand three fifty. अब मॉर्निंग में आप देखो तो अगर वो वीडियो आपने देखा होगा ना लाइव मार्केट का, बहुत कम लोगों ने देखा, पता नहीं क्यों देखते नहीं, क्योंकि लर्निंग चीज़ें होती है, बट फिर भी टाइम नहीं होता है शायद, सब बहुत सारे लोग जॉब भी करते हैं, ठीक है। बट अगर मार्केट सीखना है ना तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो टाइम वैसे किसी के पास नहीं होता है, राइट, बट फिर भी बहुत लोगों ने मुझे रिक्वेस्ट की कि मैं एक्चुअली एनालिस्ट का वीडियो नहीं बनाया था आज के लिए, और आप देखो कितना अच्छे से लेवल काम किए, बहुत लोगों का पैसा बन जाता अगर लेवल फॉलो करते हो। बट ठीक है, कैसा है कि वो बहुत लोगों को टाइम नहीं मिलता, बट मार्केट इतना एक सीरियस जगह है, so you have to spend time here, आपको होमवर्क करना पड़ेगा, वो सारी चीज़ें करनी पड़ेगी, तभी जाके कुछ चीज़ें हो सकती है। तो ठीक है, तो ये जो 16,200 का ओ आई चेंज है, if you consider this O I change ना, तो काफ़ी था, वो धीरे धीरे ऑटोमेटिक आप देखोगे तो कम होते गया। एट द सेम टाइम 16,200 में पुट साइड में कितना था, यहाँ पे कितना है, अब कितना हो गया। So if you understand all this things, मतलब 16,100 पे कितना था, यहाँ पे देखोगे तो वो किस तरीके से बरकरार रहा ओ आई चेंज, अब यहाँ पे कितना चेंज हो गया, वो सारी चीज़ें समझेंगे तो मार्केट समझ में आता है, इतना मुश्किल भी है नहीं। तो अब हम लोग देखते हैं कि 16,200 पे 100 कॉल साइड में और पुट साइड में टोटल मिला के if you combine the premium so it will become almost दो सौ बीस रुपये के आसपास होगा। तो ऑब्वियसली 16,000 का ये हमारा एक सपोर्ट आ सकता है, ऊपर के साइड से 16,400 रेजिस्टेंस आ सकता है। That depends on the straddle premium. तो स्ट्रैडल के प्रीमियम पे एक दो लेवल्स बन रही है। एट द सेम टाइम अगर आप देखोगे ना, सबसे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट आपको कहीं ना कहीं 16,000 पे के पुट में दिखाई देगा, और जो सबसे हाईएस्ट ओ आई चेंज है वो 16,100 में। एट द सेम टाइम थोड़ा आगे आते तो जो हालांकि 200 पॉइंट दूर है, तो यहाँ पे कहीं तो भी 16,400 पे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट होना चाहिए था, बट यू कैन सी जो कॉल सेलर बैठे हैं ना, वो बैठे हैं 16,600 में जाके। तो कहीं ना कहीं हम लोग जो चार्ट को देख रहे हैं ना, वो आइडेंटिफाई, मतलब आप वहां से कुछ कोरिलेट कर पा रहे होंगे। अगर मार्केट में एक रैली आती है एंड ये जो जोन अगर मार्केट ब्रेकआउट कर देता है तो मार्केट में बीच में रेजिस्टेंस, ये जो जोन है आप लोगों को दिखाई दे रहा है, ये रेजिस्टेंस बहुत क्विकली जा सकते हैं। 16,400 एक छोटा सा है, लेकिन 6,400 पे यहाँ पे एक थोड़ा सा आई वॉज एक्सपेक्टिंग एक स्ट्रॉन्ग राइटिंग होनी चाहिए थी, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, ठीक है, नंबर बहुत नहीं है मतलब, लेकिन आप देखोगे तो ऑलमोस्ट 16,600 में और 16,400 में ऑब्वियसली डबल का डिफरेंस है। तो थोड़ा सा यहाँ पे ऑलमोस्ट 11-12 लाख के आसपास भी अगर होता तो एक थोड़ा सा ये होता कि ठीक है चलो ये बिल्ड हो जाएगा, क्योंकि ये सारी चीज़ें डायनामिक होती है। बट ये पॉइंट मैं आपको बता रहा हूँ, if you understand this point ना, and if you then if you analyse the market, बहुत बार आपकी गलत एंट्री यहाँ से रुक जाएगी। जिस तरह से आज मैंने एंट्री किया ना, बहुत लोगों ने मुझे पूछा भी, जो मेरे प्रोग्राम में उन लोगों ने पूछा कि सर आपने वहाँ पर एंट्री क्यों नहीं की, तो आई एक्सप्लेन देम कि उन, उसके पीछे रीज़न क्या है। तो इस तरीके से मार्केट को अगर करेंगे तो हम लोग जनरली मतलब जो फेक ब्रेकआउट होते हैं या रॉन्ग एंट्री हो जाती है, हमारे स्टॉप लॉस कटते हैं, तो उस वजह से बच, मतलब वहाँ पे हम लोग प्रोटेक्ट कर सकते हैं हमारे कैपिटल को, राइट। तो वो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है मार्केट में समझने के लिए। एट द सेम टाइम मैं कुछ चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। अगर आप देखोगे तो basically this is our intraday master trading program. अगर आपने अभी तक ऐप डाउनलोड नहीं किया ना, तो हमारा ऐप ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा। गूगल प्ले पे, मतलब आपको एंड्रॉइड प्ले स्टोर पे मिल जाएगा। If you are having the iOS, तो आप लोगों को एक जो कोड लगेगा ना, तो यू कैन मैसेज मी, वो कोड भी मैं आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दे दूंगा, KFDLK, that is a code actually. वो और जी कोड एज यूज़ करोगे तो आप iOS में भी यूज़ कर सकते हो। ऑब्वियसली अब यहाँ पे थोड़ी सी प्राइस हाइक हो चुकी है, बट स्टिल यहाँ पे कुछ डिस्काउंट आप लोगों को मिल जाएगा। So I will announce some coupon अगर आप चाहते हो कि देखो हमारे लेवल बहुत अच्छे से काम करती है और आपको बहुत सारा कंटेंट यहाँ पे मिल जाएगा। If you really want to learn so you can go through this all video and you can understand कि किस तरह से मार्केट में हम ये सारी चीज़ें करते हैं। यहाँ पे एक भी चीज़ ऐसी नहीं है जो हमारे लिए काम की नहीं है। Everything is related to trading. Intraday trading से है, that is not related to कि स्विंग ट्रेडिंग वगैरह नहीं है। हम लोग ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं इंडेक्स में, इंट्राडे में। तो अगर आप चाहें तो वो डाउनलोड करके रख सकते हो। यहाँ पे कुछ पोजिशनल स्ट्रैटेजी भी मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ फ्री ऑफ कॉस्ट। तो आप टेल मतलब ये जो चैनल मतलब ये जो हमारा ऐप है इसको ज़रूर डाउनलोड करके रखिएगा। जब भी आएगा तब आपको कुछ दिनों के लिए वो मिलेगा, तो आप वहाँ से वो एसेस कर सकते हो। एट द सेम टाइम इसके ऊपर कुछ डिस्काउंट मिलेगा आज के डेट में, तो आप चाहे तो वहाँ पर लॉगिन करके देख सकते हो। ये होने के बाद हम लोग सीधा आते हैं फिर से ऑप्शन चेन के ऊपर। ये चीज़ें हमारी क्लियर है। Now at the same time हम लोग एक बार स्टैटिस्टिक देख लेते हैं। अगर स्टैटिस्टिक देखते हैं तो आप लोगों की चीज़ क्लियर होगी कि 16,200 पे कहीं ना कहीं ऑलमोस्ट कॉल और पुट में सेम राइटिंग है, ऑब्वियसली है, क्योंकि मार्केट 16,200 पे ही सेटल हुआ है। बट आज के डेट में ओआई चेंज में देखोगे तो पुट राइटिंग बहुत भर भर के हुई है और ऑब्वियसली 16,100 में आप देखो कितनी हेवी पुट राइटिंग हुई है बाद में, बट 16,200 के कॉल सेलर कहीं ना कहीं अपनी पोजीशन को वाइंड अप कर गए, क्योंकि मार्केट बहुत सस्टेनिंग और मार्केट ऊपर चला भी गया था 16,200 के। एट द एंड 248 50 पॉइंट जाके वो नीचे आया और 16,200 पे सेलिंग आ चुकी है। तो इस चीज़ को अगर देखते हैं तो कल मार्केट में कहाँ ओपनिंग होती है, किस तरह से मार्केट रिएक्ट होता है। कहीं ना कहीं वर्ल्ड मार्केट में थोड़ा सा यूएस मार्केट अभी साइडवेज है, तो फिर से ये थोड़ा सा मैंने जो आपको पहले एक्सप्लेन किया उस तरह से मार्केट हो सकता है। But still if we want to take a trade on our level, तो on that basis how we can analyse the market, वो चीज़ें मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो हम लोग सीधा हमारे लेवल को देखते हैं कि हमारी लेवल कहाँ होती है। तो ऑब्वियसली हम सबसे पहले निफ्टी को देखेंगे एंड निफ्टी के लेवल देखेंगे तो ऑब्वियसली भी सपोर्ट का मुझे नहीं लगता है कोई काम है, ठीक है। बट मोटा मोटा मैं आप लोगों को कुछ चीज़ें बता दूँ। यहाँ से आप ऑब्जर्व करोगे तो आपको एक चीज़ दिखाई देगी कि ऊपर में जो रेजिस्टेंस है मार्केट का, कहीं ना कहीं 16,309 एंड 16,282, ये जो दो लेवल्स है ऑब्वियसली ये पहली वाली और दूसरी वाली, ये रेजिस्टेंस का काम कर सकती है। और आप पहले भी देख सकते हो यहाँ पे भी मार्केट ओपन होकर नीचे आया था, तो ये भी लेवल आप लोग एक छोटा सा हल्का सा मार्क करके रखिएगा, क्योंकि बहुत बार ये जो ओपनिंग हुई यहाँ से शॉर्ट हुआ मार्केट, तो यहाँ से भी रेजिस्टेंस ले सकता है। जरूरी नहीं है कि इसी लेवल को टच होकर आए, बट या इस लेवल को हम लोगों को एक मार्क करके रखना होगा, ठीक है। मैंने यहाँ पे ड्रॉ नहीं किया, आप लोग हमेशा करके रखना है। नाउ मार्केट की जो क्लोजिंग है 16,200 पे हुई है। तो अगर चार्ट को देखते हैं तो कहीं ना कहीं आप लोगों को और एक चीज़ क्लियर होगी इस जगह पे, ये जो लेवल है 16,240 की, ये आपको दिखाई दे रहा होगा, तो ये कहीं ना कहीं रेजिस्टेंस का काम कर रही है, राइट। ये आप यहाँ से देख सकते हो, यहाँ पे देख सकते हो, और यहाँ पे भी आज के डेट में यहीं से रेजिस्टेंस लिया है। ऑलमोस्ट हाई तो 248 का लगा, बट रेजिस्टेंस इस जगह से लिया गया है आज के डेट में मार्केट में।
अगर मार्केट कल यहाँ पे फ्लैट ओपनिंग होती है तो मैं आपको सीधा बता दूं, ये जो ऑब्वियसली यहाँ पे आप लोगों को जो क्लोजिंग मिली है तो मार्केट इस सेशन में, ये जो जोन है इस जोन में मार्केट वोलेटाइल होने के चांसेस है, राइट। तो यहाँ पे जनरली बहुत बार मैं भी एंट्री करता हूँ, आजकल मैंने कम कर दिया, बट मॉर्निंग सेशन में जो स्टार्टिंग में पंद्रह मिनट में ट्रेड कर लेते हैं, अगर मार्केट यहाँ ओपन होता है तो सिंपली आप उसको अवॉइड कीजिएगा, क्योंकि शायद मार्केट ओपन हो यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल बनाए ऊपर जाए और मार्केट यहीं से फॉल हो जाए, या फिर मार्केट ग्रीन कैंडल बना के क्लोज होके फिर नेक्स्ट कैंडल रेड बन जाए, ऐसा बहुत बार होता है क्योंकि साइडवेज सिनारियो मार्केट में है तो उस तरीके से चीज़ें हो सकती है। तो थोड़ा सा मार्केट जब तक इस लेवल के ऊपर, मतलब अभी हमारी जो लेवल है वो ऑलमोस्ट 16,217 है, बट स्टिल अगर यहाँ पे कोई प्राइस एक्शन बना के अगर मार्केट निकलता है और हम लोगों को डेटा से कंफर्मेशन मिल जाता है कि ये ब्रेकआउट कंफर्म हो सकता है, so we will go long. अगर 240 के ऊपर निकलता है तो ऑब्वियसली एंट्री जो रहेगी 218 टू 214 रहेगी, दैट डिपेंड्स कि मार्केट ओपन कहाँ होता है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, राइट। मैं इसको क्लियर कर देता हूँ, फिर आप लोगों को बताता हूँ किस तरीके से। तो अगर मार्केट यहाँ साइडवेज ओपन हुआ और इस जोन को ब्रेकआउट करके यहाँ पे सपोर्ट लिया तो हम लोग यहाँ इस जगह पे एंट्री ले सकते हैं, ठीक है। या फिर मार्केट यहाँ से ब्रेकआउट करके यहाँ से सपोर्ट लेता है तो ये दो एंट्री पॉसिबल है, बट थोड़ा सा डेटा एनालिसिस करना बहुत जरूरी है। इस समय मार्केट आप लोगों को 282 के आसपास, 280 के आसपास जरूर मिलेगा। तो यहाँ से भले ही फिर एक रेड कैंडल बन के मार्केट यहाँ पे स्टॉप हो जाए, पॉज कर ले, या फिर नीचे आ जाए, हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, हम लोग यहाँ पे स्टॉप लॉस को ट्रेल करते हुए जाएंगे। अगर ये फर्दर मूव होता है, अगर बड़ी रैली आ ही जाती है, तो जैसे मैंने कहा कि वर्ल्ड मार्केट में कुछ अच्छे सिनारियो बन जाते हैं, अगर वो डॉलर इंडेक्स नीचे आ जाता है, यूएस मार्केट मतलब ये जो अपना क्रूड ऑयल है ये और नीचे गिरता है, तो कहीं ना कहीं फिर से मार्केट रैली हो सकता है। तो 16,310 के ऊपर हम लोग फिर से बुलिश हो सकते हैं, हमारी पोजीशन को हम लोग कंटिन्यू करेंगे। एट द सेम टाइम हम लोगों को एक चीज़ समझनी है, अगर मार्केट गैप अप ओपन हुआ तो कहीं ना कहीं अगर मार्केट में गैप अप ओपन हुआ तो हम लोग इस जोन के बीच में, ये जो जोन है इसके जोन के 240 टू 282 हम कभी भी ट्रेड नहीं करेंगे। बट हमें अब अगर एक रेड कैंडल फिर से यहाँ पे दिखाई देती है, देखो एक बार यहाँ पे रेजिस्टेंस का काम किया हुआ है मार्केट ने, राइट, पहली बार, तो अगर यहाँ पे दूसरी बार अगर मार्केट आता है तो लोग शायद यहाँ पे फिर से प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, क्योंकि जो लोगों ने आज ट्रेड लिया हुआ है, ये लॉजिक को समझो, जिन लोगों ने यहाँ पे ट्रेड लिया हुआ है, इस जोन में ट्रेड लिया हुआ है, उनको अच्छा प्रॉफिट बैठा हुआ है, ठीक है। ऑब्वियसली ये जोन में वो निकल गए होंगे, लेकिन जिन्होंने पोजीशन लॉन्ग की, अगर मार्केट गैप अप ओपन हो जाता है तो वो सबसे पहले क्या काम करने वाले, प्रॉफिट बुक करने वाले। अगर वो लोग प्रॉफिट बुकिंग करेंगे और यहाँ पे एक रेड कैंडल बन जाएगी, एक शूटिंग स्टार जैसे, और हम लोगों की सेलिंग की एंट्री मिलती है, तो सीधा हम लोग 280 के नीचे शॉर्ट कर सकते हैं, 240 तक हम लोगों को यहाँ पे प्रॉफिट मिलने के चांसेस है। ऑब्वियसली जो भी करेंगे स्टॉप लॉस के साथ करेंगे। पुट बायर यहाँ पे हम लोग देखो थोड़ा सा एक्सपायरी नज़दीक में आ रहा है, तो आप इस जगह पे 16,200 या 250 का पुट बाय ना करते हुए 16,300 में एक अच्छा थोड़ा सा एटीएम में भी रहेगा, ये पुट आप लोग बाय कर सकते हो।
एज अ सेलर आप लोग प्रीमियम को देखो, 16,000 अगर मार्केट गैप अप हो जाता है तो 16,300 या 350 एक अच्छी स्ट्राइक प्राइस रहेगी, या 16,400 भी एक अच्छी स्ट्राइक प्राइस रहेगी, क्योंकि कल प्रीमियम बढ़ जाएंगे अगर मार्केट गैप अप हुआ, ओपन हुआ तो, और फिर से हम लोगों को ये प्रीमियम यहाँ से इस जगह तक मिल सकते हैं, right. So in this way we can trade actually, इस तरीके से हम लोग ट्रेड कर सकते हैं अगर मार्केट गैप अप हुआ तो। एट द सेम टाइम हम लोग देखते हैं कि मार्केट अगर गैप डाउन ओपन होता है, जिसके चांसेस तो देखो अभी थोड़ा सा मुश्किल है कहना, क्योंकि फ्लैट मार्केट है, फ्लैट ओपनिंग के ही चांसेस ज़्यादा है। लेकिन अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर नीचे आता है तो मार्केट को एक बार समझ लो, अभी जो मार्केट बना हुआ है ना, भले ही लॉन्ग टर्म अगर बड़ा इस टाइम फ्रेम पे आप देखोगे तो मार्केट बेरिश है, कोई दिक्कत नहीं है, बट अभी जो मार्केट बना हुआ है ना, जो शॉर्ट टाइम पीरियड पे मार्केट जो है ना वो अभी बुलिश है। तो अभी जो सिनारियो बन रहा है as of now that is kind of की बाय एट द डिप्स। तो कहीं ना कहीं मार्केट अगर इस जगह से नीचे भी आता है और हम लोगों को नीचे की तरफ जाता है तो देखो आपको मल्टीपल सपोर्ट मिलेंगे। कहीं ना कहीं आप लोग इस लेवल को अगर ड्रॉ करते हो तो 16,180 के आसपास आएगा। फिर ये जो लेवल है ऑब्वियसली आज का जो जोन बना हुआ है रेजिस्टेंस का इस जगह पे, तो ये एक लेवल सपोर्ट का काम करेगी। अगर मार्केट नीचे भी आता है तो ये पहली लेवल होगी, ये दूसरी लेवल होगी, उसके बाद में कहीं जाके 16,140 यहाँ 143 आने के चांसेस है। तो यहाँ पे मल्टीपल सपोर्ट्स मार्केट में रह सकते हैं। जो हम, हमारा तो डायरेक्ट ये पहली लेवल है और ये दूसरी लेवल है। So basically we can consider as A and this will consider as a B, but इसके बीच में हम लोगों को मार्केट में मल्टीपल सपोर्ट दिख रहे हैं। तो मार्केट आएगा भी तो यहाँ पे रिएक्ट होगा, फिर ऐसे आएगा, फिर ऐसे करेगा, फिर ऐसे करेगा, फिर साइडवेज होगा, फिर तो बहुत धीरे धीरे से नीचे आएगा। तो शायद इस जगह पे ऐसा हो सकता है कि शायद हम लोग अगर बाइंग कर लेते तो थोड़ा सा पुट साइड में प्रॉफिट मिलने के चांसेस कम हो सकते हैं, या फिर मार्केट आए तो कहीं से सपोर्ट बना ले तो उसका भी कोई भरोसा नहीं है। तो अगर यहाँ पे अपॉर्चुनिटी मिलती है तो मैं क्वांटिटी बहुत कम रखूंगा और मैं यहाँ पे सेलिंग ही प्रीफर करूंगा, ठीक है, क्योंकि कंडीशन वैसी बन रही है, that not all based on कि मुझे बाइंग करनी है या सेलिंग करनी है। हम लोग चीज़ों को समझते हैं, उस तरीके से हम लोग एज अ ट्रेड प्लान करते हैं, ठीक है। मुझे अगर मैं बाइंग का ही बताते बैठूँ तो मुझे पता है बहुत लोगों को पसंद आता है, right, but it's not all about, all about कि आपको अच्छा लगे, जो सही है वही बता सकता हूँ, गलत बात तो बताऊंगा नहीं, ठीक है। तो नीचे के साइड में थोड़ा सा हम लोगों को एक लिमिटेड या प्रोटेक्टेड रहने की कोशिश करनी पड़ेगी, ये चीज़ याद रखना है। ऊपर की तरफ ब्रेकआउट होता है तो ये इस तरह से हम लोग मार्केट को ट्रेड कर सकते हैं, और मार्केट नीचे आता है तो बाय ऑन द डिप्स हो सकता है। तो कहीं ना कहीं एक इंपॉर्टेंट लेवल जो मार्केट की सपोर्ट बन सकती है ये रहेगी, ठीक है, इसको मार्क कर लेना, आप देख लेना, ऑलमोस्ट 172 के आसपास रहेगी। और दूसरा जो ये जोन है, मतलब ये, ये, ये जो कंप्लीट जोन रहेगा ये मार्केट का सपोर्ट रह सकता है। अगर मार्केट इस जगह पे आता है और सपोर्ट उठाता है, ये आज जैसा डब्ल्यू पैटर्न या डबल बॉटम बनाता है, तो फिर से हम लोग यहाँ पे लॉन्ग जा सकते हैं। But at the same time हम लोगों को थोड़ा सा डेटा को देखना है। डेटा को किस तरह से देखोगे तो यहाँ पे सिंपल अभी 16,150 जो हमारी, मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करता हूँ। 16,150 क्या होगा उस समय पे एटीएम स्ट्राइक प्राइस होगी, तो ऊपर का जो राउंड नंबर है वो होगा 16,200 का कॉल, राइट, और नीचे का जो होगा वो 16,100 होगा, ठीक है। These are the all both are crucial level जो आज मार्केट इसके बीच में पड़ा होता। अगर 16,100 के पुट में सेलर्स बढ़ने लगे, मतलब ओपन इंटरेस्ट बढ़ने लगा, इंक्रीज होने लगा, मतलब सेलर्स बढ़ने लगेंगे, तो मार्केट यहां से ऊपर जाने के लिए रेडी होगा। But at the same time 16,150 का जो यहाँ पे कॉल और पुट रहेगा सी और पी, तो अगर ये कॉल साइड के लोग यहाँ पे निकलने लगे, मतलब ओआई कम होने लगा और पुट साइड का ओआई बढ़ने लगा, तो कहीं ना कहीं ये 16,100 का पुट और 150 का पुट ये रैली करवाने के लिए एबल होगा। और एट द सेम टाइम 150 निकलने लगे, उसके बाद में 200 जल्दी नहीं निकलेंगे, आप इस चीज़ को समझ जाओ, 240 200 जल्दी नहीं निकलेंगे, वो धीरे धीरे निकलेंगे। बट ये 150 के निकलने लगे तो मार्केट यहाँ तक तो आ ही सकता है, मतलब ये जो जोन है 16,200 तक यहाँ आ सकता है। यहाँ अगर फिर से ब्रेकआउट हो जाता है तो फिर से कहीं ना कहीं फिर 16,200 के जो कॉल सेलर है वो ट्रैप में आ सकते हैं। तब तक मार्केट यहाँ से ऊपर की तरफ रैली करना मुश्किल हो जाएगा। ये क्लियरली डेटा से दिख रहा है और चीज़ें चार्ट पे भी क्लियर हो रही है। तो इन चीज़ों को अगर सबको समझते हैं तो बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को होपफुली क्लियर हुई होंगी। मैं बहुत आसान भाषा में समझाने की कोशिश करता हूँ, बट ऑब्वियसली वीडियो थोड़ा लॉन्ग हो जाता है और लोग इसको मतलब देखना पसंद नहीं करते, ठीक है। बहुत मतलब कुछ लोग हैं जो मुझे कमेंट करते हैं, बताते हैं हमेशा, उनको बहुत फायदा हो रहा है। And basically this is a kind of hand holding I am giving, right. I am talking about each trade, कैसे लिया, क्यों लिया, उसके पीछे रीजन क्या है, लॉजिक क्या है। तो इतना तो शायद ही कोई यार यूट्यूब पे बताता होगा, ठीक है, क्योंकि इतना बताएंगे तो फिर तो सिंपल है यार, तुम उनके कोर्सेज ही ले लो और हर दिन वहाँ पे मतलब देखो ये चीज़ें अगर मैंने यहाँ पे पब्लिक प्लेटफॉर्म पे देना बंद कर दिया और कोर्स वालों को ही दी ना, तो मेरे पास बहुत ज़्यादा लोग आएंगे, ठीक है, सिंपल सी बात है। बट स्टिल I knew कि बहुत सारे लोग हैं जो उनके पास बहुत कम पैसे हैं, टेन ट्वेंटी थाउजेंड पे, क्योंकि एक समय पे मेरी भी यही कंडीशन थी, राइट। बहुत कम पैसे लेके आता था और एज ऑप्शन बाइंग करके चाहता था कि बीस पच्चीस हज़ार के एक लाख बन जाए, वो चले जाते थे, फिर पच्चीस तीस हज़ार चालीस हज़ार, फिर ऐसा लगता था कैपिटल लाओ पचास लाए। तो देखो ये सारी चीज़ें हमेशा होती रहती है और बहुत लोग स्टूडेंट होते हैं, कुछ लोगों के पास इतना इनफ कैपिटल भी नहीं होता, तो उन वो लोग भी सीख सके इन, इसके लिए मैं सारी चीज़ें करता हूँ, ठीक है। तो अब देखते हैं कि आगे अगर हम लोगों को बैंक निफ्टी का देखना है तो निफ्टी में जो बता चुका हूँ सेम कॉन्सेप्ट आपको बैंक निफ्टी में रहेगा, ओनली जो लेवल्स है वो मैं हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। ऊपर की तरफ जो लेवल आएगी ऑब्वियसली आप लोगों को यहाँ पे दिखेगा 35,677, 35,790, ये दो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के लेवल रहेगी। यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट लेवल है 35,418 और यहाँ पे जो लेवल आएगी 35,125। But at the same time मैं आपको एक चीज़ बताऊंगा कि हम लोग यहाँ फिर से एक लेवल मार्क कर लेंगे जो यहाँ पे आएगी, ठीक है। अब ये क्योंकि आपको क्लियरली दिख रहा होगा चार्ट में भी आप जाके देखोगे ना तो दैट इज क्लियरली विजिबल, क्योंकि मार्केट ने यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया है, ठीक है। थोड़ा सा हम इसको ये कर देते, मार्केट ने यहाँ से रेजिस्टेंस लिया हुआ है, मार्केट ने जब बड़ी कैंडल बनाई तो ये यहाँ से फिर से सपोर्ट बनाते हुए ऊपर गया, जब मार्केट नीचे आया तो फिर से यहाँ से सपोर्ट बनाया, फिर ऊपर गया, फिर यहाँ से सपोर्ट बनाया और फिर मार्केट ऊपर रैली करते हुए यहाँ क्लोज हुआ। तो इन चीज़ों को समझोगे तो बहुत सारी चीज़ें अगर मार्केट नीचे आता है और आप ट्रेड भी करते हो तो समझ जाना ये इंपॉर्टेंट लेवल होगी पहली वाली, ठीक है, जहाँ मार्केट एक ग्रीन कैंडल बना के पुल बैक देके फिर नीचे अगर आता है तो की बात बता रहा हूँ, ठीक है।
और मार्केट अगर गैप डाउन ओपन हो जाता है तो ये रेजिस्टेंस का काम, ये लेवल इंपॉर्टेंट है, इन चीज़ों को इस तरीके से आइडेंटिफाई कर। मैंने कोई रॉकेट साइंस नहीं किया, पीछे जाके चार्ट को देखा और चार्ट को देखते हुए यहाँ से चीज़ें दिख गई, ठीक है। आप थोड़ा सा खुली आंखों से चार्ट को देखोगे तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को भी समझ में आ जाएगी। That is not too much hard. अगर आप मेरे यूट्यूब पे अगर वीडियो जाके देखोगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे सीखने को मिलेगी। हाँ ठीक है, प्रोवाइडेड आपको वो जाके सर्च करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा। Number of videos are there कि इंट्राडे स्ट्रेटेजी के ऊपर लेवल कैसे बनाते हैं, बहुत सारी जो ऑप्शन की स्ट्रैटेजी है वीकली मंथली बहुत सारी चीज़ें, बट बहुत लोग हैं कंटेंट देखते नहीं और मैसेज कर देते मुझे, सर ये बताओ वो बताओ। <clears throat> सर आप थोड़ा सर्च तो कर लो यार, पढ़ना है तो देखो, आप जाके देखो यार कितने सारे वीडियोस पड़े हुए हैं। ऑब्वियसली ये सारे वीडियो में कुछ ना कुछ लर्निंग है, टाइम पास तो हम लोगों ने किया नहीं है, तो थोड़ा सा आप लोग चीज़ों को सीखते हो, टाइम देते हो। बहुत सारे लाइव वीडियोस भी होंगे वहाँ पे, वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें, मैं कोई प्रॉफिट और लॉस दिखाने में बिलीव नहीं करता, चीज़ें जो है वो समझाने की कोशिश करता हूँ, वो चीज़ों को समझ जाओगे तो बहुत सारी चीज़ें, ये देखो ये लेवल कैसे बनाते हैं, ठीक है, ये बहुत सारी है कि अगर आपको प्रैक्टिस करना है वॉल्यूम की strategy, number of things are there. Even ये स्ट्रैटेजी आप पोजीशन नहीं करते होगे तो ये देखोगे तो चीज़ें समझोगे कि किस तरह से मार्केट हो रहा है। ऑप्शन सेलिंग की इंट्राडे की स्ट्रैटेजी है, ठीक है, स्ट्रैंगल की बहुत सारा, ये पहले मैं हमेशा करता था, इसको जाके देखो तो देखो करना है नहीं करना that is not a part, but जो चीज़ें आप ऑप्शन के बारे में सीखोगे ना वो कहीं से, मतलब यहाँ बहुत सारे लर्निंग पॉइंट मिलेंगे, हम किस तरह से डेल्टा को न्यूट्रल करते हैं, क्या होता है, स्ट्रैटेजी किस तरह से बनाई जाती है, क्या क्या चीज़ें देखनी चाहिए। आपको इतना सारा लर्निंग मटेरियल आप जाके देखोगे तो वो चीज़ें सॉर्ट आउट होंगी। बट फिलहाल के लिए ठीक है, जो करना चाहते हैं वो देख सकते हैं, otherwise it's okay. And thank you once again, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जब भी बनेगा तब। So take care.